हेलो स्टूडेंट, हमारे YRS class में आपका स्वागत है। इसके पहले वाले वीडियो में आपको रासायनिक विज्ञान के जो NCERT में प्रश्न दिए हुए हैं उनको बहुत विधिवत तरीके से हम लोग हल किया था और आशा करता हूँ आपको बहुत अच्छा समझ में आया भी होगा। ये सारे क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से मैं आपको बता दिया था। आज की इस वीडियो में इसके बाद जो प्रश्न दिए गए हैं उनको एक एक करके मैं आपको हल करवाऊँगा। ये क्वेश्चन है, जब लोहे की कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबाया जाता है तो विलयन का रंग क्यों बदल जाता है? ये तो प्रश्न है, इसको उत्तर हम लोग कैसे करेंगे, ये प्रश्न कैसे हमें हल करना है, बोर्ड एग्जाम पेपर में कैसे इसको हल करना है, तो यही मैं बहुत सिंपल तरीके से आपको लिख करके बताया हूँ। चलिए देखिए, प्रश्न है, जब लोहे की कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबोया जाता है तो विलयन का रंग क्यों बदल जाता है? जब लोहे की कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबोया जाता है तो उसका रंग बदल जाता है, क्योंकि कॉपर सल्फेट के विलयन में से कॉपर को प्रतिस्थापित कर देता है। प्रतिस्थापित का मतलब हटा देना। जैसे जो अधिक क्रियाशील वाले तत्व होते हैं कम क्रियाशील को अपने जगह से हटा के उनको अलग कर देते हैं, यही कहलाता है प्रतिस्थापन। तो यहाँ पे लिखा गया है प्रतिस्थापन। तो एक बार हम लोग इस उत्तर को फिर से पढ़ते हैं। इसका उत्तर क्या लिखना है आपको, जब लोहे की कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबोया जाता है। इसका अर्थ ये है कि ये लोहा Fe क्या है, एक लोहा है, इस Fe को आयरन कहते हैं, लोहा कहते हैं। मतलब अगर आयरन वाले पेपर में है तब भी Fe लिखना है, कॉपर आयरन आएगा तब भी आपको Fe लिखना है, लोहा आएगा तब भी आपको Fe लिखना है। तो Fe जो है क्रिया कर रहा है किससे, कॉपर सल्फेट के विलयन के साथ। चाहे क्रिया का हो करो या फिर आयरन, या फिर ये भी कह सकते हो कि आयरन को कॉपर सल्फेट के विलयन में डाला जा रहा है या फिर डुबोया जा रहा है, बात एक ही है। तो आयरन ने आयरन कॉपर सल्फेट के साथ क्रिया करके यहाँ पे बनाया FeSO4। यहाँ पे देखिए आयरन Fe अकेला है, जब कॉपर सल्फेट के साथ क्रिया की है तो बना दिए FeSO4। तो यहाँ पे देखो FeSO4 के ऊपर क्या हो गया, यहाँ पे देखो कह रहा है कि रंग बदल जाता है। तो Fe था, अब Fe से FeSO4 हो गया, तो मतलब देखो इसका रंग ये बदल गया और ये जो कॉपर था कॉपर सल्फेट के स्थान से हट के अलग हो गया। यही है प्रतिस्थापन अपक्रिया। तो स्टूडेंट ये प्रश्न का उत्तर आपको बहुत अच्छे समझ में आया होगा। अब इसके बाद अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, इसमें अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है कि क्रियाकलाप 1.10 से भिन्न द्विविस्थापन क्रिया के एक उदाहरण दीजिए। तो स्टूडेंट जब मैं आपको पढ़ा रहा था हेडिंग द्वारा, एक एक हेडिंग करके मैं बहुत विधिवत तरीके से आपको बताया हूँ, तो वहाँ पे मैं आपको बताया था कि द्विविस्थापन क्या होता है, एक विस्थापन क्या होता है। अब इसके बाद हम लोग प्रश्न नंबर 3 देखते हैं। प्रश्न नंबर 3 है कि निम्न अपक्रियाओं में उपचयित तथा अपचयित पदार्थों की पहचान कीजिए।
तो उपचयित क्या होता है, अपचयित क्या होता है, इसके बारे में भी मैं आपको अच्छे ढंग से बता दिया हूँ। तो आइए हम लोग इसको समझते हैं उपचयित का मतलब क्या होता है। ऑक्सीजन का जुड़ना अपचयित, ऑक्सीजन का जुड़ना अपचयित और ऑक्सीजन का निकलना उपचयित कहलाता है। देखो जैसे यहाँ पे देखिए, ये हमें दिया है 3 में पहला पार्ट है, दूसरा पार्ट है, हमें पहचानना है किसका अपचयित हो रहा है, किसका उपचयित हो रहा है। यहाँ पे देखो सोडियम मतलब Na, यहाँ पे देखिए सोडियम लिखा हुआ है, Na लिखा हुआ है। ये देखो Na जो सोडियम है ना, ये सोडियम अकेला है। और थोड़ा ध्यान से देखो फिर प्लस O2 है, तो यहाँ पे लिखा गया है O2। फिर इसके बाद है, फिर इसके बाद तीर का निशान है, तीर का निशान, फिर इसके बाद लिखा है Na, लिखा है इसके बाद Na2O, इसको हम लोग क्या पढ़ेंगे, सोडियम ऑक्साइड। अब देखो ये सोडियम मतलब Na अकेला है और O2 अकेला है, तो यहाँ पे Na क्या होगा, जो अकेला होता है उसको हम लोग उपचयित कहते हैं, ऑक्सीजन का जुड़ना अपचयित कहलाता है। ये Na अकेला था, जब इसका क्रिया हुआ तो यहाँ पे क्या बना, Na तो है ही, इसके साथ में देखो ऑक्सीजन भी है, देखिए Na के साथ में ऑक्सीजन भी जुड़ा हुआ है। ऑक्सीजन का जुड़ना करते क्या कहलाता है, अपचयित कहलाता है। तो अब इसके बाद देखिए हमें इसको लिखना कैसे है, हम लोग समझ चुके हैं अपचयित के बारे में। अब देखिए हमें यहाँ पे लिखना कैसे है। इसमें कह रहा है कि निम्न अपक्रियाओं में उपचयित तथा अपचयित पदार्थों की पहचान कीजिए। तो हम लोग अभी समझ लिए, समझ करके हम लोग पहचान चुके हैं। अब हमें लिखना कैसे है, तो यहाँ पे लिखेंगे उपचयित। तो स्टूडेंट अभी मैं आपको बताया अपचयित क्या होता है, उपचयित क्या होता है, तो आप लोग समझ गए हैं। देखिए यहाँ पे सोडियम अकेला है तो ये सोडियम क्या हो जाएगा, उपचयित हो जाएगा। क्या हो जाएगा, उपचयित हो जाएगा। अब इसके बाद देखो ये सोडियम ऑक्सीजन के साथ जुड़ा, ऑक्सीजन क्या कहलाएगा, अपचयित कहलाएगा। ऑक्सीजन क्या हुआ, अपचयित हुआ। इसी प्रकार से इसमें देखिए CuO plus H2 तीर के निशान Cu plus H2O, तो यहाँ पे देखो कॉपर ऑक्सीजन के साथ जुड़ा हुआ है तो कॉपर क्या होगा, कॉपर होगा अपचयित, Cu क्या होगा, अपचयित होगा। अब इसके बाद देखो हाइड्रोजन अकेला है तो हाइड्रोजन क्या कहलाएगा, उपचयित। क्या कहलाएगा, उपचयित। तो यहाँ पे हमने क्या लिखा, H2, H2 मतलब हाइड्रोजन गैस। तो स्टूडेंट यहाँ भी हमें क्या लिखना है, O2 लिखना है, O2 मतलब ऑक्सीजन गैस। तो स्टूडेंट आशा करता हूँ ये जो प्रश्न मैं आपको बताया ये प्रश्न बहुत ही अच्छे से आपको समझ में आया होगा, क्योंकि देखो पहला प्रश्न का उत्तर मैं आपको बताया, जब लोहे की कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबोया जाता है तो विलयन का रंग क्यों बदल जाता है। इसके बाद दूसरा का उत्तर कहाँ से आपको मिलेगा इसके बारे में मैं आपको बताया। फिर इसके बाद तीसरा है कि निम्न क्रियाओं में उपचयित तथा अपचयित पदार्थों की पहचान कीजिए, इसको भी मैं आपको एक एक करके बहुत अच्छे ढंग से बताया हूँ। तो स्टूडेंट इसको जो है तो स्टूडेंट देखो, इसका उत्तर यहाँ पे मैं लिखा हूँ, जब लोहे के कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबोया जाता है तो विलयन का रंग क्यों बदल जाता है, इस प्रश्न का उत्तर यहाँ पे है। फिर इसके बाद देखो दूसरा प्रश्न है, तीसरा प्रश्न है कि निम्न अपक्रियाओं में उपचयित तथा अपचयित पदार्थों की पहचान कीजिए। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया है और बोर्ड एग्जाम पेपर में 1 नंबर 2 नंबर में लिखने के लिए आता है, अगर आएगा तो आपको ऐसे अपचयित लिख देना है। अपचयित जिसका अपचयित हो रहा है उसको लिख देना है, उपचयित जिसका उपचयित हो रहा है उसको लिख देना है, जिसका उपचयित हो रहा है उसको लिख देना है, जिसका अपचयित हो रहा है उसको लिख देना है। इसी प्रकार से दूसरा प्रश्न था, जिसका उपचयित हो रहा है उसको लिखना है, जिसका अपचयित हो रहा है उसको लिख देना है। तो स्टूडेंट उम्मीद करता हूँ कि हमारे वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आया तो हमारी वीडियो को आप लोग लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। अब इसके बाद हम लोग मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you.